शादी के बाद विदाई का समय था। सीमा अपनी माँ से मिलने के बाद अपने पिता से लिपट कर रो रही थी और वहाँ मौजूद सभी लोगों को भी आंखों में आंसू थे। उस समय सीमा ने घूंघट निकाला हुआ था और अब उसका विदा होकर ससुराल जाने का समय हो गया था। तो जैसे ही सीमा रोती हुई कार में बैठने लगी तभी उसकी छोटी बहन रितु रोती हुई उससे दोबारा लिपटकर रोने लगी। तभी गाड़ी के पास खड़े सीमा के पति अमर ने उसका दोस्त मनीष कहता है, अरे यार अमर, यहाँ से घर पहुँचते ही सबसे पहले होटल पहुंचकर एक बढ़िया सा खाना खाएंगे, क्योंकि यहाँ तेरे ससुराल में तो एकदम घटिया खाना था। ऐसा खाना तो हमारे यहाँ कुत्तों को भी नहीं खिलाते। तभी साथ ही खड़े अमर के भाई ने भी कहा, हाँ यार, यहाँ का खाना तो एकदम बकवास था और रसगुल्ले में तो रस ही नहीं था। ये कहते हुए वो तीनों ही जोर जोर से हंस रहे थे। तभी सीमा के पति अमर ने भी अपने ससुराल वालों की मजाक उड़ाते हुए कहा कि हाँ यार, मैंने भी मजबूरी में ही यहाँ का खाना खा लिया, वरना मैं तो ऐसा खाने को हाथ तक नहीं लगाता और अब पक्का हम तीनों घर पहुँचते ही होटल का खाना खाएंगे। अपने पति के मुंह से ऐसी ऐसी बातें सुनकर सीमा का कार में बैठते बैठते रुक गई और उसने गुस्से में सबके सामने अपना घूंघट हटाते हुए कार के दरवाजे बंद किया और आंखों में आंसू लिए सीमा अपने पिता के पास चली गई और उस उनका हाथ पकड़कर उनसे ये कहा कि पिताजी, मैं ससुराल नहीं जाऊंगी, मुझे ये रिश्ता बिल्कुल मंजूर नहीं है। ये बात सीमा ने इतनी ज़ोर से कहा कि सब लोग उसकी बात सुनकर हक्के बक्के रह गए। सब लोग सीमा के नज़दीक आ गए और सीमा के ससुराल वाले पर तो जैसे पहाड़ ही टूट पड़ा हो। वजह क्या थी ये किसी को भी समझ नहीं आ रहा था। तभी सीमा के ससुर दिनेश जी ने आगे बढ़कर सीमा।
से पूछा कि सीमा बेटी क्या बात है, तुम अचानक ही शादी होने के बाद अपनी बिदाई होने के समय यूँ शादी को नामंजूर कर रही हो। तभी सीमा कुछ देर चुप रहने के बाद अपनी आंखों में आंसू लिए अपने ससुर से बोली कि बाबूजी, आपको पता है मेरे माता पिता ने अपने सभी सपनों को मारकर हम सभी बहनों को इतना पढ़ाया लिखाया और काबिल बनाया और आप जानते हैं कि एक बाप के लिए उसकी बेटी क्या मायने रखती है। वैसे आप और आपका बेटा कभी नहीं समझ सकेंगे क्योंकि बाबूजी आपके घर में तो कोई बेटी है ही नहीं और आप जानते हैं मेरी शादी में आने वाले बारातियों के लिए खाने पीने की एक भी कमी न रह जाए, इसलिए मेरे पिताजी पिछले तीन महीने से रात को बारह से एक बजे तक जाकर मेरी माँ के साथ ये योजना बनाते थे कि रसोइया कौन होगा और खाने में बारातियों के लिए किस किस तरह का खाना बनवाना है और बारातियों को कहाँ ठहराना है ताकि कहीं किसी को बुरा न लग जाए। और शायद आप नहीं जानते कि मेरी माँ ने पिछले एक साल से एक भी नई साड़ी नहीं खरीदी।
क्योंकि मेरी शादी में पैसों की कोई कमी न हो जाए। और आज भी मेरी शादी में भी मेरी माँ मेरी बड़ी बहन की साड़ी पहनकर खड़ी है और ये तो कुछ भी नहीं है। मेरे पिताजी भी दो सौ पचास रुपये की इस शर्ट के नीचे कई छेद वाली बनियान पहन कर खड़े हैं और ये सब सिर्फ इसलिए ताकि मेरी शादी में कोई कमी न रह जाए। लेकिन इतनी मेहनत करने के बावजूद भी आज इस शादी में आपके बेटे को खाना अच्छा नहीं लगा, उसके दोस्त को खाना बकवास लगा और मेरे देवर जी को तो रसगुल्ले में तो रस ही नहीं मिला। और तो और मेरे पति अमर जी तो कह रहे थे कि वो तो ऐसा खाना को हाथ भी नहीं लगाते, बस उन्होंने तो मजबूरी में ही ये खाना खा लिया। अगर सब कुछ इन्होंने मजबूरी में ही खाया है तो इसकी क्या गारंटी है कि मुझसे शादी भी ये अपनी खुशी से ही कर रहे हैं। कल को अमर जी ये भी कह सकते हैं कि मुझसे भी इन्होंने मजबूरी में ही की है, शादी की है। और सीमा रोते हुए अपने ससुर से ये भी कह रही थी कि जिस माता पिता ने मेरी शादी के दिन देखा न रात, बस शादी की तैयारियां में लगे रहे, उन माता पिता पर आज आपके बेटे और उनके दोस्त यूं जोर जोर से हंस रहे हैं और उनकी इतनी बेइज्जती कर रहे हैं। क्या आपके घर में माता पिता की इतनी ही इज्जत होती है? तभी सीमा के ससुर ने कहा कि बेटी, इतनी छोटी सी बात पर तुम इतना नाराज़ हो गई। तो सीमा ने अपने ससुर की बात को काटते हुए कहा कि बाबूजी, ये छोटी सी बात नहीं है, अगर शादी के बाद मैं भी आपकी इज्जत न करूँ तो आपको कैसा लगेगा। ये सुनते ही सीमा के ससुर ने शर्म से के मारे अपनी आंखें नीची कर ली। तभी सीमा के सीमा ने कहा, लेकिन बाबूजी आप चिंता न करिए, हमारे अंदर हमारे अच्छे माता पिता के संस्कार है, किसी के बेइज्जती करना ये सब हमारे माता पिता ने हमें नहीं कभी सिखाया ही नहीं है। ये सुनते ही सीमा के पिताजी राघव जी ने आंखों में आंसू लिए अपनी बेटी को गले से लगा लिया और उससे कहा कि बेटी,
मुझे गर्व है कि तू मेरी बेटी है और अब तू शांत हो जा बेटी, तुझे मेरी कसम, तू इन्हें माफ़ कर दे और खुशी खुशी अपने ससुराल चली जा। तभी सीमा का पति अमर भी सीमा के पिताजी और सीमा के से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता है और ये कहता है कि बाबूजी मुझे माफ़ कर दो, सारी गलती मेरी है, लेकिन आज आपकी बेटी ने मुझे एक पिता की इज्जत करना सिखा दिया और आज के बाद मैं हर किसी के माता पिता को हमेशा इज्जत करूँगा। उसी वक्त सीमा के ससुर दिनेश जी भी आगे आकर अपनी बहू सीमा के सर पर हाथ रखकर कहते हैं कि मैं तो बहू लेने आया था, लेकिन ईश्वर बहुत कृपालु हैं, उन्होंने मुझे बहू के रूप में एक बेटी दे दी और वो भी इतने अच्छे संस्कार वाली जो कि माता पिता का भी इतना सम्मान करती है। और अब बेटी मेरे कहने से इन नालायकों को माफ़ कर दे, मैं हाथ जोड़ता हूँ तेरे सामने।
तभी सीमा अपने ससुर जी के दोनों हाथों को पकड़ लेती है और कहती है कि नहीं बाबूजी, आप मेरे पिता के समान हैं, कृपया आप मेरे सामने हाथ मत जोड़िए। तभी सीमा के पिताजी राघव जी भी कहते हैं कि समधी जी, आप मेरी बेटी के सामने हाथ जोड़कर कृपया हमें शर्मिंदा मत करिए। मेरी तो आपसे बस इतनी ही प्रार्थना है कि हमेशा आप मेरी बेटी को अपनी ही बेटी समझना और इससे कभी कोई गलती हो जाए तो इसे माफ़ कर देना। तो दिनेश जी ने अपनी समधी राघव जी का हौसला बढ़ाते हुए कहा कि आप बिल्कुल चिंता न करिए, बल्कि अब तो सीमा बेटी ही हमारे पूरे घर को संभालेगी और अब ये ही हमारे घर की लक्ष्मी है। ये सुनकर सीमा के पिताजी बहुत खुश हो जाते हैं और अपनी बेटी को खुशी खुशी विदा कर देते हैं।
और सीमा अब राजी खुशी अपने ससुराल रवाना हो गई थी और अपने पीछे छोड़ गई थी आंसुओं से भीगी हुई अपनी माँ और पिताजी की आंखें और अपने पिता का वह आंगन, जिस आंगन में कल तक वह खूब हंसती खेलती थी, आज से इन आंगन की चिड़िया उड़ गई थी किसी दूसरे प्रदेश में।